ससुर बनने की उम्र में दुल्हा बनने पर ट्रॉल हुए आशीश विद्यार्थी साथ साल की उम्र में दूसरी शादी करने पर लोगों ने सुनाई खारी होटी बॉलिवुट के खलनायक आशीश विद्यार्थी ने साथ साल की उम्र में साथ फेरे क्या लिए तो हंगावा मच गया इंटरनेट पर उनकी और उपाली बरुआ की शादी की तस्वीरे आग की तरह वारल हो रही है और फिर अंतस्वीरों पर लोग एक से बढ़कर एक कॉमेंट करें है कुछ लोग बुढ़ापे में हुई शादी पर मजे ले रहे हैं तो कुछ वॉलिवुट के मशूर खलनायक को बुरी तरह ट्रॉल करें है कई लोग ऐसे भी हैं जो ये मानते हैं कि प्यार और शादी की कोई उम्र नहीं होती और वो इस न्यूली वेट कपल को शादी की धेर सारी शुब कामनाय दे रहे हैं चलिए अब आपको फचाफट दिखाते हैं कि लोग किस तरह आशीश विद्यार्थी को उनकी नई अवेली दुहन के साथ देख एक से बढ़कर एक कॉमेंट की जा रहे हैं सबसे पहला कॉमेंट देखिए एक यूजर ने लिखा हम नौजवानों का खाता तक नहीं खोल रहा और ये बुजर्ग लोग बाउंडरी पर बाउंडरी लगाये जा रहे हैं वो भी उसम्र में वह एक और यूजर ने कटाक्ष करते हो लिखा पैसा क्या के नहीं करवाता है एक और सोशल मीडियो यूजर ने लिखा उनके तो नाम में ही विद्यार्थी लगा है तो वो अभी दूसरी शादी कर सकते हैं एक दूसरे यूजर ने तो उन्हें आसाम का जीजा ही घोशत कर दिया और लिखा जीजू हमारे आसाम क्या जीजू इसे बीच एक और यूजर का कॉमेंट आया ये विलन तो रियल लाइफ में भी विलन निकला एक यूजर ने आशीश विद्यार्थी को सपोर्ट करते हो लिखा कि क्या हुआ साथ की उम्र में लोगों को प्यार नहीं होता प्यार और शादी की कोई उम्र नहीं होती आशीश विद्यार्थी को दुलह बने देख एक यूजर को सल्मान खान याद आ गए उसने लिखा था मतलब सल्मान खान की शादी का अभी चांस है इसे बीच एक और यूजर ने दपाक से कॉमेंट किया कि प्यार का बदनाम होता है सब पैसे का खेल है वहीं एक और यूजर को इनका किरदार विठल कानिय याद आ गया उन्होंने लिखा वारे विठल कानिय इसमें कोई शक नहीं है कि आशीश विद्यार्थी ने साथ की उम्र में साथ फेरे लेकर सोचल मीडिया पर हड़कम मचा दिया है लोग इनकी शादी की तस्वीरों पर खूब मजले रहे है आपको बता दे कि दूसरी शादी करने के लिए आशीश विद्यार्थी ने अपनी पहली पतनी को तलाग दे दिया है रुपाली बर्वा को हमसफर बनाने के लिए उन्होंने अपनी पतनी का 30 साल पुराना साथ छोड़ दिया कहा जा रहा है कि 2021 तक आशीश विद्यार्थी की पतनी राजोशी विद्यार्थी और इनकी शादी ठीक ठाक चल रही थी लेकिन इसी बीच आशीश की मुलाकात रुपाली बर्वा से हुई और फिर पती-पतनी के बीच वो की एंट्री हो गई 60 साल की उम्र में ऐसा प्यार हुआ कि उन्होंने अपनी पतनी और बेटे तक को छोड़ दिया आशीश विद्यार्थी का बेटा आर्थ विद्यार्थी 23 साल का है खबर है कि बेटे ने अपने विदाजे की दूसरी शादी को हरी जहनली दिखा दी है वही उनकी पतनी राजोशी यानि पीलू विद्यार्थी ने सोचल मीडिया पर एक दर्द भरा पोस्ट शेयर किया है माना जो रहा है कि राजोशी विद्यार्थी अपने पति के बेवफाई से आहत है मतादे कि आशीश विद्यार्थी ने गुरुवार को कॉलकता में कोट मारिच की है कि जुरान दुलह दुलन दोनों ही आसमी इस लुक में नजर आए परिवार वालों और करीबी दोस्तों की मावजूद्गी में ये शादी हुई है दूसरी शादी के बाद आशीश विद्यार्थी बहुत खुश है और उन्हें मीडिया को इंटर्व्यू भी दिया है उन्होंने कहा है कि जंदगी के इस पड़ाव में दूसरी शादी करना एक्स्ट्रो ओर्डिनरी फीलिंग है आशीश विद्यार्थी के नई नवेली दुलहन 50 साल की है आक्टर अपने पत्नी से उम्र में 10 साल बड़े है कहा तो ये भी जा रहा है कि उनकी पत्नी रुपाली की भी दूसरी शादी है हलाकि इस बारे में जादा जानकारी नहीं मिल पाई है एक बात और कोर करने वाली है कि उनकी पहली पत्नी राजो रिशी का भी सरनेम बरवा है और उनकी दूसरी पत्नी का सरनेम भी बरवा है ऐसे में लोग क्यास लगा रहे हैं कि उनकी नई नवेली दुलहन ससराल पक्ष की कोई रिष्टुदार तो नहीं